हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे IRCTC की। IRCTC जिसने नीचे के लेवल से काफ़ी अच्छी वेल्थ क्रिएट करके दी है, अभी कुछ रेंज बाउंड ये होता हुआ नजर आ रहा है, नीचे के लेवल और ऊपर के लेवल पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो क्या वो लेवल्स हैं, किन लेवल्स के ऊपर हमें नज़र रखनी चाहिए जहाँ से हमें अच्छा रिस्क रिवार्ड रेशो मिल सके और अच्छा वेल्थ हम क्रिएट कर सकें, तो उन लेवल्स के ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले देखेंगे ब्रॉडली जो इस ये जो रेंज के अंदर काम कर रहा है, आप ये देखेंगे इस रेंज के अंदर अब ये काम करना स्टार्ट कर दिया है। जो चैनल है आप देखेंगे इस टाइप के चैनल में, तो यहाँ पर देखेंगे मल्टीपल टाइम जो है इसके आसपास से ही स्टॉक जो है रिजेक्ट हुआ है। और आप देखेंगे एक लोअर साइड के जो इसके हाइज हैं वहीं से रिजेक्ट होता हुआ नजर आ रहा है। आप देखेंगे सबसे पहले जो हाई, अभी हम इसकी बात नहीं करेंगे हाई की, सिर्फ चैनल के हाई की बात करें तो यहाँ का हाई बनता हुआ नजर आया। उसके बाद देखेंगे इसे यहाँ पर हाई बना, अगेन यहाँ पर, और उसके बाद यहाँ पर हाई बनता हुआ नजर आया। तो हाई जो बन रहे हैं हम नीचे के बनते हुए नजर आ रहे हैं। सेकंड देखेंगे सपोर्ट लेवल जो है इसका इस टाइप से सपोर्ट लेवल इसका बन रहा है और मल्टीपल टाइम इसी सपोर्ट लेवल के आसपास जो है इसने सपोर्ट लिया है। और बात करें तो अभी जो नीचे के लेवल से जो स्टॉक ऊपर चलना स्टार्ट हुआ तो आप देखेंगे यहाँ पर जो इसने लो बनाए थे लगभग सात सौ नौ रुपये के आसपास के इसके लो बने थे अभी, और अभी सेवन एट्टी के आसपास काम कर रहा है। और बीच में जो स्टॉक है सेवन जीरो नाइन के लेवल से यहाँ पर इसने बाउंस बैक भी अच्छा किया था और सेम लेवल से जो है रिजेक्ट होता हुआ नजर आया। आठ सौ चालीस चालीस तक स्टॉक जो है पहुँच गया था इस लेवल से। तो सेम लेवल के ऊपर जो ट्रेंड लाइन्स पहले की थी उसी के आसपास ही ये अगेन रिजेक्ट होता हुआ नजर आया। तो इस ट्रेंड लाइन के ऊपर नज़र रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इतना अच्छा मोमेंटम पकड़ने के बाद भी इस ट्रेंड लाइन को ये अभी ब्रेकआउट नहीं कर पाया है। अगर इसको ये ब्रेकआउट कर पाता तो नौ सौ दस, नौ सौ बीस के लेवल तक भी इजीली जाता हुआ ये स्टॉक जो है पहुंच सकता था, बट अगेन इसी लाइन से रिजेक्ट हुआ है। तो सबसे पहले तो ऊपर के लेवल्स के लिए इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करना इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। सेकंड जो है आपको सपोर्ट लाइन जो है, इस सपोर्ट लाइन जिसके थ्रू ये अभी नीचे के लेवल से ऊपर जाता हुआ नजर आया उसको इसने ब्रेक कर रखा है। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो, जो कैंडल्स जो लास्ट के दो टू डेज की जो बनी है वो दोनों ही इस चैनल के नीचे की बनी है। अगर इस चैनल के ऊपर बनती तो धीरे धीरे ये स्टॉक जो है इस लेवल तक अगेन पहुंचता और इसे ब्रेकआउट भी करता हुआ नजर आ सकता था। अब जो आपको लेवल्स नज़र रखने हैं उसके लिए हम देखेंगे फिफ्टीन मिनट चार्ट पैटर्न पे किस टाइप से जो दो कैंडल्स मैंने आपको दिखाई ब्रेक होती हुई। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो स्टॉक ने इस लाइन को ब्रेक किया है और उसके बाद स्टॉक जो है यहाँ पर काम करता हुआ नजर आ रहा है। तो नीचे के लेवल जो आपको नजर रखने हैं वो सेवन सेवेंटी फोर और सेवन सिक्सटी वन दोनों ही लेवल्स के ऊपर आपको नजर रखना है। इन लेवल्स के आसपास स्टॉक जो है आता हुआ नजर आ सकता है शॉर्ट टर्म के अंदर। अगर आप बात करें ऊपर के लेवल्स की तो सेवन एटी एट, सेवन नाइन्टी फोर और एट जीरो फोर तीनों ही लेवल्स को इसे ब्रेक करना जरूरी है। और सेवन एट जीरो फोर के ऊपर अगर ये स्टॉक बनना स्टार्ट होता है, यानी इस लाइन के ऊपर बनना स्टार्ट होता है, तो अगेन जो है स्टॉक ऊपर की तरफ बढ़ सकता है, जो कि लेवल बनते हैं एट ट्वेंटी एट के आसपास के। और अगर इस लाइन को ये ब्रेक करता है इस बार तो अगेन जो है एट नाइन्टी फोर।
और 920 के लेवल्स भी ये दिखा सकता है। तो सबसे पहले आपको जो नज़र रखनी है 788, 794 और 804 के आसपास की नज़र रखनी है और नीचे के लेवल पे 774 और 761 पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसका निकल कर आता है, उनके लेवल्स के ऊपर आपको नज़र रखनी है। स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स हैं कंपनी के, आ, कोई भी डिप आपको मिलता है तो अकोमुलेट कीजिए और स्लो स्लो अकोमुलेट कीजिए, ऐसा नहीं कि एक ही लेवल के ऊपर आपको सारा पैसा लगाना है। और क्योंकि अभी कंसोलिडेट कर रहा है, नीचे के लेवल्स दिखा सकता है, तो उनके ऊपर आप अकोमुलेट कीजिए और आने वाले टाइम में जैसे ही इस लाइन को ये ब्रेक करता है तो अच्छा मोमेंटम अगेन पकड़ता हुआ नजर आ सकता है। Thank you, धन्यवाद।